भजन संहिता अध्याय पैंतीस। विजय के लिये प्रार्थना। हे यहोवा, जो मेरे साथ मुकद्दमा लड़ते हैं, उनके साथ तू भी मुकद्दमा लड़। जो मुझसे युद्ध करते हैं, उनसे तू युद्ध कर। ढाल और भाला लेकर मेरी सहायता करने को खड़ा हो। बर्छी को खींच और मेरा पीछा करने वालों के सामने आकर उनको रोक और मुझसे कह कि मैं तेरा उद्धार हूँ। जो मेरे प्राण के ग्राहक हैं, वे लज्जित और निरादर हों। जो मेरी हानि की कल्पना करते हैं, वे पीछे हटाए जाएँ और उनका मुँह काला हो। वे वायु से उड़ जानेवाली भूसी के समान हों और यहोवा का दूत उन्हें हाँकता जाए। उनका मार्ग अंधियारा और फिसलाहा हो और यहोवा का दूत उनको खदेड़ता जाए। क्योंकि अकारण उन्होंने मेरे लिये अपना जाल गड्ढे में बिछाया, अकारण ही उन्होंने मेरा प्राण लेने के लिये गड्ढा खोदा है। अचानक उन पर विपत्ति आ पड़े और जो जाल उन्होंने बिछाया है, उसी में वे आप ही फँसे और उसी विपत्ति में वे आप ही पड़े। परन्तु मैं यहोवा के कारण अपने मन में मगन होऊँगा, मैं उसके किए हुए उद्धार से हर्षित होऊँगा। मेरी हड्डीहड्डी कहेंगी, हे यहोवा, तेरे तुल्य कौन है, जो दीन को बड़ेबड़े बलवन्तों से बचाता है और लुटेरों से दीन दरिद्र लोगों की रक्षा करता है? अधर्मी साक्षी खड़े होते हैं, वे मुझ पर झूठा आरोप लगाते हैं। वे मुझसे भलाई के बदले बुराई करते हैं, यहाँ तक कि मेरा प्राण ऊब जाता है। जब वे रोगी थे, तब तो मैं टाट पहने रहा और उपवास कर करके दुःख उठाता रहा। मुझे मेरी प्रार्थना का उत्तर नहीं मिला। मैं ऐसी भावना रखता था कि मानो वे मेरे संगी या भाई हैं। जैसा कोई माता के लिये विलाप करता हो, वैसा ही मैंने शोक का पहरावा पहने हुए सिर झुकाकर शोक किया। परन्तु जब मैं लँगड़ाने लगा, तब वे लोग आनन्दित होकर इकट्ठे हुए। नीच लोग और जिन्हें मैं जानता भी न था, वे मेरे विरुद्ध इकट्ठे हुए। वे मुझे लगातार फाड़ते रहे। आदर के बिना वे मुझे ताना मारते हैं, वे मुझ पर दाँत पीसते हैं। हे प्रभु, तू कब तक देखता रहेगा? इस विपत्ति से जिसमें उन्होंने मुझे डाला है, मुझ को छुड़ा। जवान सिंहों से मेरे प्राण को बचा ले। मैं बड़ी सभा में तेरा धन्यवाद करूँगा, बहुत लोगों के बीच मैं तेरी स्तुति करूँगा। मेरे झूठ बोलनेवाले शत्रु मेरे विरुद्ध आनन्द न करने पाएँ। जो अकारण मेरे बैरी हैं, वे आपस में आँखों से इशारा न करने पाएँ। क्योंकि वे मेल की बातें नहीं बोलते, परन्तु देश में जो चुपचाप रहते हैं, उनके विरुद्ध छल की कल्पनाएँ करते हैं। और उन्होंने मेरे विरुद्ध मुँह पसार के कहा, आहा आहा, हमने अपनी आँखों से देखा है। हे यहोवा, तूने तो देखा है, चुप न रह। हे प्रभु, मुझसे दूर न रह। उठ, मेरे न्याय के लिये जाग। हे मेरे परमेश्वर, हे मेरे प्रभु, मेरा मुकद्दमा निपटाने के लिये आ। हे मेरे परमेश्वर यहोवा, तू अपने धार्मिकता के अनुसार मेरा न्याय चुका और उन्हें मेरे विरुद्ध आनन्द करने न दे।
वे मन में न कहने पाएँ, आहा, हमारी तो इच्छा पूरी हुई। वे यह न कहें, हम उसे निगल गए हैं। जो मेरी हानि से आनन्दित होते हैं, उनके मुँह लज्जा के मारे एक साथ काले हों। जो मेरे विरुद्ध बढ़ाई मारते हैं, वह लज्जा और अनादर से ढँप जाएँ। जो मेरे धर्म से प्रसन्न रहते हैं, वह जयजयकार और आनन्द करें और निरन्तर करते रहें, यहोवा की बड़ाई हो, जो अपने दास के कुशल से प्रसन्न होता है। तब मेरे मुँह से तेरे धर्म की चर्चा होगी और दिन भर तेरी स्तुति निकलेगी।